हेलो गाइस, पीसीओडी क्यों होता है? पीसीओडी एक हार्मोनल समस्या है जो हमारे खराब लाइफस्टाइल की देन है। इसमें अंडेदानी में छोटी छोटी गांठें बन जाती है। इसके कारण कई तरह की हार्मोनल परेशानियां होने लगती है और माहवारी अनियमित होने के साथ वजन काफ़ी बढ़ जाता है। पीसीओडी इनफर्टिलिटी को बढ़ावा देती है, जिससे महिलाओं को कंसीव करने में समस्या आती है। सो गाइस, पीसीओडी को जड़ से खत्म कैसे करें? पीसीओडी की समस्या से निजात पाने के घरेलू उपाय है। जंक फूड और फास्ट फूड से बनाएं दूरी। रोजाना सुबह दस मूल क्वाथ का सेवन करें। सुबह उठकर सबसे पहले गर्म पानी पिए। आंवला, एलोवेरा का जूस फायदेमंद है। सेवन सुबह सुबह करें। दस मूला क्वाथ या दस मूलारिष्ट ले। सतावर चूर्ण का सेवन करें। अरंडी के तेल से ओवरी की सेकाई करें। पीसीओडी में दालचीनी का उपयोग कैसे करें? पीसीओएस पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम एक तरह का हार्मोनल डिसऑर्डर होता है, जिसमें हमारी सिस्ट छोटी होने के साथ ओवरी का साइज बढ़ जाता है। दालचीनी के पानी में थोड़ा शहद मिक्स करके पीने से ये समस्या कम हो सकती है। दालचीनी का पानी महिलाओं में पीसीओएस को कम करने के साथ इंसुलिन को भी नियंत्रण में रखने में मदद करता है। पीसीओडी में कौन सा फल खाना चाहिए? सो गाइस, ऐसे में आपको हाई फाइबर वाली डाइट जैसे हरे पत्तों वाली सब्जियां, साग, ब्रोकली, पालक, गाजर और फल जैसे सेब, अनार और कीवी खाने चाहिए। ये आपके शरीर को इंसुलिन रेजिस्टेंस से लड़ने में मदद करते हैं। ओवरी में गांठ की दवा क्या है? मेथी के अर्क के सेवन से सिस्ट की समस्या का समाधान हो जाएगा। क्वीन मेरी के डॉक्टर का दावा है कि मेथी के अर्क से हार्मोन्स की गड़बड़ी ठीक हो जाती है। इससे ओवरी की गांठ गल जाती है। इसके बाद महिलाएं सामान्य रूप से गर्भधारण कर सकेगी। पीसीओडी में क्या नहीं खाना चाहिए? मिठाइयाँ और डेजर्ट्स हो या प्रोसेस्ड फूड जैसे चिप्स, माफिन्स, ब्रेड आदि, इन सब में चीनी की मात्रा अधिक होती है और चीनी का सेवन अधिक करने से ब्लड शुगर का लेवल बढ़ सकता है और इंसुलिन के लेवल पर नकारात्मक असर पड़ता है। चीनी वाले ड्रिंक्स और फ्रूट जूस भी पीने से परहेज करना चाहिए, क्योंकि इससे भी वजन बढ़ने का खतरा हो सकता है।
Thanks.
To watching my video and video पसंद आई तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करें और कमेंट्स में बताएं कि आपको और क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए।